शंकर पटेल के परिजनों एवं साक्षियों हरि सिंह पटेल, रामदीन पटेल, रम्मू पटेल, बसोरी पटेल, छतर सिंह पटेल, गुड्डी बाई पटेल व चक्षुदर्शी साक्षी उदयराज पटेल के कथन लेख किए गए, जिन्होंने अपने कथनों में बताया कि मृतक शंकर पटेल के छुट्टू ठाकुर उर्फ रज्जू पटेल के कथन लेख किए गए, जिन्होंने अपने कथन में बताया कि मृतक शंकर पटेल के छुट्टू ठाकुर की पत्नी जगवती बाई से अवैध संबंध थे। इसी बात को लेकर करीब डेढ़ माह पूर्व मृतक की पत्नी गुड्डी बाई और जगवती बाई के बीच विवाद हुआ था। तभी से Chhuttu Thakur, Chhuttu Thakur is the applicant number one, अपने मन में शंकर पटेल के प्रति, Shankar Patel is the deceased person, के प्रति बुराई रखता था और दिनांक 24/4/2023 को सुबह साढ़े दस बजे से 12 बजे के बीच मृतक शंकर पटेल व छुट्टू ठाकुर तथा पप्पू ठाकुर एप्लीकांट नंबर टू के खेत के पास ओरिया हार में पठा नाला के पानी में बिजली करंट से मछली मारते समय छुट्टू ठाकुर व पप्पू ठाकुर द्वारा मृतक शंकर पटेल के छुट्टू ठाकुर की पत्नी से अवैध संबंध होने की बात को लेकर मृतक शंकर पटेल को बिजली करंट लगाकर मार डालने का साक्ष्य देकर कथन लेख किया गया।
Hmm. Yes.
My lord, allegation, my lord, my submission is कि there is no eyewitness, my lord.
Hmm.
Falsely implication है क्योंकि इनका आपस में खेत लगा हुआ है, खेत का विवाद है, my lord. My lord, इस पे लास्ट सीन जो है brother of the deceased Udayraj, इन्होंने अपने स्टेटमेंट में बताया है कि लास्ट सीन इन्होंने देखा है इनको साथ में, my Lord.
Yes.
इसमें ये देख, अ, मैं permit to read the 161 statement of the Udayraj.
और ना रेलेवेंट पढ़ दीजिए।
Yes my lord, relevant. दिनांक 23/4/23 को भाभी गुड्डी बाई एवं भतीजा बसौरी पिपरिया लटगांव शादी में गए थे। घर पर भैया शंकर और भतीजी दसोदा को छोड़ गए थे। दसोदा मानसिक रूप से बीमार रहती है, इसी कारण मैं दिनांक 24/4/23 को समय करीब 10 बजे के लगभग अपने घर से भतीजी दसोदा को देखने और खाना देने गया था। मुझे शंकर की टपरिया भतीजी दसोदा दिखी, मैंने उसे खाना दिया लेकिन शंकर नहीं दिखा, तो मैं खेत के पास नाले तरफ गया, जो नाला में भाई शंकर पटेल, छुट्टू ठाकुर और पप्पू ठाकुर बिजली करंट से मछली मारते हुए दिखे। उस समय छुट्टू ठाकुर अपने हाथ में बिजली तार बांधे हुए एक लकड़ी की डोगनी रखा था। बिजली तार पीले रंग का था। पप्पू ठाकुर नाले के किनारे छुट्टू ठाकुर के पास ही खड़ा था। इस पे हमारा सबमिशन ये है my Lord की जो डिसीज है वो स्वयं, अ, मछली मारते समय उनको करंट लगा है।
यस, बताइए।
इन्होंने ये बताया है कि दस बजे इन्होंने साथ में देखा है माय लॉर्ड, दस बजे घटना दिनांक को देखा है और घटना की सूचना इनको मिल जाती है सात बजे की दिनांक चौबीस चार तेईस को शाम सात बजे मेरे मंझले भाई गुलजार पटेल ने आकर बताया कि शंकर पटेल की बिजली करंट लगने से खत्म हो गया। अब My lord.
हम्म, बताइए।
My lord Chhuttu Thakur के मेमोरेंडम में भी उसने एक्सेप्ट किया है। या हार हार में रहता हूँ, किसानी का काम करता हूँ। मैं अपनी पत्नी जगवती एवं दोनों बच्चों के साथ ओरिया हार के खेत में बने घर में रहता हूँ। मेरे खेत एवं घर के पास शंकर पटेल का खेत है, जिसमें शंकर पटेल की टपरिया बनी है। खेत की टपरिया में शंकर पटेल व उसकी पत्नी गुड्डी बाई तथा लड़की यशोदा रहती है। खेत के पास मेरे बड़े पिता के लड़का पप्पू ठाकुर का खेत है। शंकर पटेल ने पप्पू ठाकुर का खेत अंधिया में लिया था। शंकर पटेल मेरे घर आता जाता रहता था। मेरी पत्नी जागवती बाई ने मुझे आ, करीब डेढ़ माह पहले बताया था कि शंकर पटेल मुझे बुरी नीयत से देखता है तथा खड़ी भाषा में बात करता है। तो मैंने शंकर पटेल को इस समय समझाया था कि मेरी पत्नी तुम्हारी लड़की जैसी है, उसे बुरी नीयत से क्यों देखते हो। जो शंकर पटेल द्वारा की गई हरकत मुझे बहुत बुरी लगी थी। मैं अंदर ही अंदर शंकर पटेल से नफरत करने लगा था। फिर मैंने यह बात अपने बड़े पापा के लड़के पप्पू ठाकुर को बताई थी। पप्पू ठाकुर को भी शंकर पटेल की हरकत बुरी लगी थी। दिनांक तेईस चार तेईस को शंकर पटेल की पत्नी और उसका लड़का पिपरिया लाटगांव शादी में चले गए थे। शंकर पटेल तथा उसकी लड़की घर पर रुके थे। दिनांक चौबीस चार तेईस को सुबह करीब नौ बजे मैं काशी पटेल के खेत में सिंचाई करने के लिए पाइप के सिस्ट बदलने चला गया था और सिस्ट बदलकर घर आ रहा था, तो तभी शंकर पटेल अपने खेत के पास पठाना नाला के पानी में मछली मारने की तैयारी करने करते दिखा, तो मैंने वहीं रुक कर रुक गया। शंकर पटेल लकड़ी की टगेनी में तार का छल्ला लगाकर उसमें पीले रंग का सिंगल बिजली तार फंसाया और नाले के ऊपर लगे कटआउट स्टार्टर्स के पास से बिजली कनेक्शन किया। शंकर अब मुझसे बोला, चलो मछली मारते हैं। तभी मेरे बड़े पापा का लड़का पप्पू ठाकुर भी वहीं आ गया। आ, हम तीनों मछली मारने लगे। मैंने बिजली तार वाली लकड़ी की टेंगनी अपने हाथ में ले रखी थी। पप्पू ठाकुर मेरे पास खड़ा था। मैं पानी में मछलियों को करंट लगा रहा था। मछलियां मरने पर शंकर पटेल मछलियों को पानी में उठाकर वापस ला, आ, लाने आने लगा। तभी मुझे मेरी पत्नी जगवती बाई द्वारा बताई बुरी नीयत वाली बात याद थी, तो मैंने शंकर को सीधा गुप्तांग के पास टगैनी से करंट लगा दिया, जिससे शंकर पटेल पानी में फड़फड़ाने लगा।
लगा, मरा नहीं। तो फिर मैंने शंकर के बाएं पैर के घुटना में करंट लगाया। जब शंकर पटेल का फड़फड़ाना बंद हो गया, मर गया, तो मैंने पप्पू ठाकुर को टगेनी में आ, आए बिजली करंट की सप्लाई को ऊपर से बंद करने को कहा, तो पप्पू ठाकुर ने वहां पड़ी पिंचिस से बिजली तार को अलग कर दिया। फिर मैंने और पप्पू ठाकुर ने शंकर को पानी से खींचकर नाले के किनारे जमीन पर औंधा डाल दिए। पिचेस पिंचिस पप्पू के पास है। मैंने जिस लकड़ी की टगेनी से पीले रंग की तार को करंट लगाया था, शंकर की हत्या की है, वही नाले के पास छोड़ दिया है। इसने एक्सेप्ट किया माय लॉर्ड कि उसने ही उसको करंट लगाया है और दोनों ने मिलकर के उसको मारा है। माय लॉर्ड ये उधर
ये ये पिंचेस का सीजर पप्पू से है।
पप्पू से है, पप्पू के पास है।
So when you are in custody?
छः पाँच दो हज़ार तेईस, around eight months, more than eight months हो गए मैं स्टडी पीरियड छः पाँच दो हज़ार तेईस से।
Not not inclined at this stage.
I may permit to withdraw.
Praise for withdrawal of petition accordingly, the same stands dismissed as withdrawn.